तो क्या आप लोगों ने कभी ऐसा सोचा है कि वेयरवुल्फ बनते समय हर कोई इतना ज्यादा चिल्ला चोट क्यों करता है? भाई आप इतनी औसम चीज बनने जा रहे हो तो चीखने की जरूरत क्या है? तो चीखे मारने का कारण है कि दो पैरों वाला इंसान जब चार पैरों वाले जानवर में ट्रांसफॉर्म होगा तो उसकी बॉडी के अंदर बहुत सारे अलग अलग चेंजेस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले अगर स्किन से शुरू किया जाए तो उसकी स्किन पूरी तरह से शेड ऑफ होती है और उसमें से बाल निकलने लगते हैं। फिर इसके बाद हाथों की, उंगलियों की, हर कहीं की हड्डियां लंबी होती हैं, पूरा का पूरा वर्टिब्रल कॉलम मतलब हमारी रीढ़ की हड्डी जो है वो चेंज होती है। इसके बाद जैसे सब कुछ कम है तो आंखें चेंज होती हैं। उसके बाद जो मुंह है वो एकदम चपटे से ऐसे लंबा होता है, तो यहां पर जितनी भी बोन्स है वो पूरी तरह से डिफॉर्म होती है और दोबारा से रिफॉर्म होती है। और जैसे ये सब कुछ कम है तो सिर्फ एक पूंछ के लिए इसकी पूरी की पूरी टेल बोन, जिसको डॉक्टरी की भाषा में कोकिक्स कहा जाता है, वो टूटती है। और जैसे सब कुछ कम है तो अंदर के जो विसरल ऑर्गन्स है, मतलब गुर्दा, किडनी, फेफड़े, लंग्स, एक ही बात हो गई, वो भी सबके सब चेंज होते हैं। अब बताओ इसमें दर्द नहीं होगा तो क्या होगा? लेकिन चीज तो औसम है।